प्यारे बच्चों, आपका फिर से नयोदय का क्लास सुरूँ, मैं प्रभात्र पाठी हूँ नयोदय के एक्जाम को कैसे क्रेक करे और कैसे अपना सेलेक्शन निश्चित कर ले इसके लिए आपको मुझसे यानि प्रभात्र से जुड़े रहना है आईए, आज मैं क्लास सिक्स में प्रवेश के लिए गडित में एक नया टॉपिक जोड़ा गया, डाटा ये जो डाटा टॉपिक है और एंगल दो टॉपिक जोड़ा गया नया मैं डाटा टॉपिक पर तीन वीडियो में ये पहला वीडियो है आप से बात करूँगा और तीनो वीडियो अगर आपने देखा तो आपको डाटा एनलसिस सारे प्रसनाप से हो जाएंगे आगे हम अपने पॉइंट पर आते हुए सीधे डाटा एनलसिस पर आते हैं कि हमें क्या-क्या पढ़ना होगा, कैसे तैयारी करनी होगी सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें और बेल आइकन जरूर दबाईए चलिए तो डाटा के एनलसिस पर सीधे हमाते हुए पहला नियोदे का क्लास 6 के एडमिसन के लिए ये जो टॉपिक है डाटा एनलसिस इस पर बात करते हैं नाइन्थ के बेसिक्स के लिए भी बच्चे इसको पढ़ सकते हैं ये वीडियो देख सकते हैं डाटा होता क्या है हमारे उपियोग के लिए कोई भी जानकारी जो इकठी की जाए जैसे उदारन के लिए किसी कालोनी में, किसी गाओं में, किसी स्कूल में बच्चों के या व्यक्त के द्वारा उपियोग किये जाने वाले मंजन की जानकारी अभी कठा कर दी है कि कौन से मंजन जादे उपियोग होते हैं या कम उपियोग होते हैं किस सर्फ का उपयोग हमारे गाउं के लोगों के द्वारा किया जा रहा है, इसका डाटा इकठा करना है, हमारे गाउं में कितने लोगों के पास साइकल है, कितने लोगों के पास मोटर साइकल है, कितने लोगों के पास कार है, यह जानकारी इकठा करनी है, इस जानकारी का हम आगे किसी काम के लिए उपयोग कर सकते हैं। एक टीम में 11 खिलाडी हैं, जो खिलाडी खेल रहे हैं, माल दीजिए 11 खिलाडी खेल रहे हैं और उनकी द्वारा रन बनाए गए और आप से किसी नहीं कहा जा है, रन लिख डालिए, तो आपने 11 खिलाडी का रन लिख करके उसको दे दिया, ये डाटा ब्यवस्थित नहीं है करम से आपने नहीं बनाया है कि बढ़ते हुए करम में, घटते हुए करम में या कोई और जैसा निर्देश हो, अब्यवस्थित है, रैंडमली है, यह जो रैंडम डाटा मूल रूप से प्राप्त होता है, वो डाटा असंसाधित आंकडी कह जाते हैं, यानि डाटा किस तर हो सकता है, डाटा ग्राफ में हो सकता है, डाटा सिंबल यानि संकेतों में हो सकता है, तो डाटा प्रस्तुत करने के यह चार-पास तरीके हो सकते हैं, हमने यह देखा कि जो डाटा हम इकठा कर रहे हैं, वो असंसाधित है, यानि वो ब्यवस्थित करम में नहीं है, इसको ह पुदाहण के लिए कि एक टीम में 11 खिलाडी हैं जिनके रन आप देख सकते हैं रैंडमली लिखा गया है बिना किसी बिवस्थित करम में लेकिन अगर हम इने बढ़ते या घटते करम में करेंगे तो बिवस्थित करम होगा फिर आगे आते हैं दो तरह के पहले हम आज बात क करेंगे इस वीडियो में एक है चित्रालेक यानि पिक्टोग्राफ और दूसरा है बारग्राफ या दंडारेक पिक्टोग्राफ क्या होता है अगर हम किसी आंकडे को चित्र के द्वारा या किसी संकेत के द्वारा कुछ पिक्चर बना दे उसके द्वारा प्रदर्सित करत पिक्टोग्राप से हम बड़े बड़े आंकडों को छोटे में दिखा लेते हैं जैसे एक उदाहण के साथ हम आप से बात करेंगे हमारे सामने तीन स्कूल रखे गए तीन स्कूल में पढ़ने वाले बच्चों की संख्या की बात की गई कि भाई देखा जाए कि एक्स स्कूल में कच्छा 9 में अगर 5 सेक्षन है ऐसे आप समझ लो या यह समझ लो कि पूरे स्कूल में कितनी बच्चे हैं तो मैंने स्कूल X में 4 इस्माईली बनाया है और यहां लिखा है कि एक स्माईली 50 बच्चों को प्रतिबंबित करता है यानि उसका वो निरूपन कर रहा है यानि 4 इस्माईली हैं तो 50 बड़े 4 यानि 200 बच्चे होगे इसी तरह से अगर स्कूल Y में हम बात करें तो आप देख सकते हैं 2 इस्माईली बनी हुई है यानि अगर एक इस्माईली 50 बच्चों को प्रतिबंबित करता है तो 50 और 50 यानि 100 बच्चे होगे जेड में अगर हम बात करें तो जेड में हमारे जो इस्कूल है इसमें हमारी 3 इस्माईली बनी है और यह कि स्माइली कितना है? पचास बच्चों का, यानि पचास धनपचास धनपचास अन्य डेर सो बच्चे हो गए, अब मन में आ रहा होगा, सर ये तो समझ गए ना, सवाल कैसे आएगा? सवाल आएगा, सबसे कम बच्चे किसी स्कूल में हैं? तो Y में, क्यों? सिर्फ सो सबसे जड़े किसी स्कूल में है सरय एक्स में क्यों क्योंकि 500 बच्चे है चार इस्माइली बनी हुए अ कितना हो गया 200 और 100 का 100 वच्चे यानि मैंने ये उदाहर दिया कि इस तरह के प्रस्न पिक्टोग्राफ से पूछे जा सकते हैं आपको मैं बताऊं ऐसे ही प्रस्न दंडारेक से भी पूछे जा सकते हैं चलिए समस्ते हैं बार ग्राफ यानि दंडारेक क्या है तो बच्चों बारग्राफ जो होता है ऐसे ही आयतानुकार या लाइन के द्वारा एक हाइट उचाई के द्वारा ये दिखाया जाता है यहां दो अच्छ बना दिये जाते हैं एक अच्छ पर छात्रों की संख्या या जो एक आकड़ा होता है और दूसरे अच्छ पर दूसरा आकड़ा होत बच्चों में किन बच्चों के द्वारा कौन सा विसे पसंद किया जा रहा है तो विसे यहां है इस अच्छ पर और इस लाइन पर यानि लाइन को हम अच्छ बोलते हैं गडित में इस अच्छ पर छात्रों की संख्या है आप देख सकते हैं English, Hindi, Math और Social Science या Science चार सब्जेक्ट आपके सामने दिख रहा है पहले इंग्लिस में केवल 20 बच्चे हमारे हैं जो इंट्रेस्टेड हैं रुचि लेते हैं हिंदी की क्लास में आप देख सकते हैं 30 बच्चे रुचि लेते हैं और मैथ की क्लास में 20 बच्चे रुचि लेते हैं और साइंस की क्ल संकारी कठा कर ले अब सवाल जो होगा उससे जुड़े होगे जैसे हिंदी पिसे कितने पच्छे पसंद करते हैं तो उत्तर है कि यह पंगरेजी में कम है यानि हिंदी में तीस बच्चे हैं अंगरीजी 20 बच्चे हैं तो 10 बच्यों कामतर है ऐसे ही पिक्टोग्राफ और बार्ग्राफ यानि दंड आरेक और चित्र आरेक के द्वारा प्रस्न पूछे जाते हैं अभी इसमें बहुत कुछ बचा है अभ्यास के प्रस्न बचे हैं कुछ कॉंसेप्चुल बाते बची हैं जिने हम अगले वीडियो में डिसकस करेंगे उम्मीद है आज आप डाटा एनलसिस से जुड़ी हुई जो बेसिक्स हैं उन्हें आप समझ लिए होंगे दो मिनट फास्ट रिवीचन डाटा क्या है हमारे उपयोग के लिए एकठा की गई कोई भी जानकारी उन जानकारी में वो टेक्स, पिक्चर, नमबर, ग्राफ, सिंबल किसी भी तरीके का हो सकता है जो डाटा एकठा किया जाता है वो रफ डाटा होता है उसे हम औस अंसाधिर डाटा कहते हैं इसको हम चित्र आरेक या दंडारेक और भी तरीके हैं जिनको हम आग प्रानक के आधार पर बनाया जाता है जैसे अगर हम मानलो जंगल बे पेड की संक्या ले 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 तो यहां एक पेड बना दिया अब उस पेड का मतलब 200 पेड हो गया या इस तरह से हम मान सकते हैं दंडार एक में दो अच बनाया जाते हैं और एक अच पर ये खड़ी आयत के चित्र बनाये जाते हैं जिससे हम टैली करके समझते हैं कि हमारी जो जानकारी है वो कैसी है और उस पर आधारित प्रसंद बताए जाते हैं उम्मीद है आपको ये समझ में आया